आपका बहुत बहुत धन्यवाद जिस हिसाब से मेरे कॉलीग्स ये हाउस में ये बता रहे हैं महाराष्ट्र में किस तरीके से खंडनी वसूली का काम किया जा रहा है मैं आपको बताना चाहूंगी जो व्यक्ति 16 साल सस्पेंड रहा जो व्यक्ति 16 पुलिस टेशन में रहा जेल में रहा उसे फिर से री जोइनिंग किस बेस पे की गई जब बीजेबी की सरकार थी जब उद्धो साहब ने खुद माने निये देवेंदर फंडविस साहब को फोन नकार दी, उनकी पूरी हिस्सी देखते पराबर उन्होंने नकार देते हूं इस तरीके से देश में खंड़ेनी वसूली का चक्कर शुरू हुआ तो पुरे देश में यह चीजों को पॉलो किया चाहिए गया। मैं आप से विनंती करती हूं। सार, जिस तरीके से बाकी लोगों प्र आरोप लगें। मैं आपको बताती हूँ कि हमारे महाराश्रम में मुख्य मंत्री जी के ही बोलने के कारण यह सब प्रकरण चल रहा है बाकि कोई इसमें इंडॉल्व नहीं है किसकी ट्रांसफर कहां से करनी है किस से खंडेनी वसूल करनी है और यह जो यहां पर खड़े हैं जो सीय में बात कर रहे हैं अगर सिर्फ मुंबई से सो करोड वसूली अगर महीने की ओती होगी तो पूरे महाराश्रत प्रारंब कीजिए आप बोलिए कि चौदरी सहाब प्रारंब कीजिए कि सभापती सभापती मौदे आपको बहुत-बहुत धन्यवाद एक बहुती का दिया मैं यह बताना चाहूँगा कि पुलीस अधिकारी ने चिट्टी लिखने के पहले मुक्य मंत्री से मुक्य मंत्री को ब्रीव किया और मुक्य मंत्री को ब्रीव किया और उसके बाद में और जो की नहीं करना चाहिए था वो एंसीपी के सुप्रीमों को भी ब्रीव क कि उनको ब्रीब करने की का दिरूर्ट थी और ईसको ब्रीब करने के बाद उस ने मदबूर हो करकpri यह पत्र लिखना पड़ा और पत्र में बहुती घंबीर आरुप और ऐसे आरोफ के पूरा जो उससे लगता है ये बहुत ही पूरा का पूरा एक गिरो बनाओ था कि 100 क्रोड रुपयां एक मिने के लिए उगाई करने का और मैं ये कहना चाहता हूँ ऐसे मामले में माजन खुरम जी पाफुबर तर ये तीन पईयों की सरकार है एक पईया दूसरे के साथ चल नहीं रहा है महराश्य में ये सवाल उठाया जा रहा है कि आज एक डीजी लेवल के IPS ऑफिसर जब कह रहे हैं कि एक API को 100 करोड महिने की वसूली करने कहां जा रहा है तो आप उसका गणित करेंगे 100 करोड इंडू 12 महिने मतलब आप सोचिए 1200 करोड और उसके बाद आने वाले 5 साल जब एक API से 6000 करोड की अपेक्षा हो रही होगी तो आप सोचिए राश्रवादी कॉंग्रेस पार्टी NCP के ग्रह मंत्री और कितने API से पैसा उस्वूल करना चाते हैं यह भी बहुत सवालिया निशान खड़ा रहता है दूसरी जरूरी बात सर मुझे यह समझ नहीं आ रहा है जब ग्रह मंत्री नाशनलीज कॉंग्रेस पार्टी का है वो हिम्मत कर रहे हैं कि हम पैसा भी लेंगे और हम हमारा इस्तिवा भी नहीं देंगे तो शिव संतत को पारिद करने हैं काफी काम संतत के सामने है इतनले शून्य प्रहा है